Hello friends, welcome to learn services, this is Ram Soni. MPPSC ने MPPSC 2024 प्रीलिम्स एग्जाम की Final Answer Key आज जारी कर दी है। देखिए, पहले आई थी प्रोविजनल आंसर की। प्रोविजनल आंसर की की बात करें तो वहाँ पर एक क्वेश्चन ऑलरेडी डिलीट कर दिया गया था, वो जो ट्रांसलेशन में मिस्टेक थी उस क्वेश्चन की हम बात करें उसको डिलीट कर दिया गया था। Final Answer Key अभी जारी किया है तो Final Answer Key में बेसिकली पाँच प्रश्नों में बदलाव किया गया है, मतलब दो क्वेश्चन और डिलीट कर दिए गए हैं और इसके अलावा तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जहां पे मल्टीपल आंसर जो हैं वो सही दिए गए हैं। यदि आप इसको देखेंगे प्रॉपर तरीके से आंसर की तो यहाँ पे देख भी सकते हैं। तो यहाँ पर एज ऑफ नो एक क्वेश्चन तो पहले डिलीट कर दिया गया था, दो क्वेश्चन और डिलीट कर दिए गए, तो डिलीट होने वाले क्वेश्चन की संख्या हो गई तीन और मल्टीपल आंसर वाले क्वेश्चन की संख्या हो गई तीन। तो आइए देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन है जिसको डिलीट किया गया है और कौन कौन से क्वेश्चन है जहां पे मल्टीपल आंसर दिए गए हैं। तो ये आप पेपर देखोगे तो यहाँ पे एक क्वेश्चन ये था, निम्नलिखित पर्वत चोटियों को उनकी ऊंचाई के आधार पर अवरोही क्रम में क्रमबद्ध कीजिए, और इन्होंने इंग्लिश मीडियम में इसको असेंडिंग ऑर्डर लिखा था। तो यहाँ पर देखा जाए तो ट्रांसलेशन मिस्टेक होने के कारण इस क्वेश्चन को MPPSC ने बाद में डिलीट कर दिया था। नाउ अगला क्वेश्चन है ये है, इसे पूछा है कि हमला भ्रामक ईमेल या टेक्स्ट संदेशों के रूप में आता है जो आपसे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने या व्यक्तिगत जानकारी प्रकट करने के लिए कह सकता है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन को MPPSC ने इस बार सही माना है। पिछली बार फिशिंग दिया था लेकिन इस बार वायरस साइनिंग को भी सही माना है। तो यहाँ पर देखा जाए तो MPPSC ने इस क्वेश्चन का दो ऑप्शन बी और सी दोनों सही मान लिया है। Alright, now let's see the next question. एक क्वेश्चन था यहाँ पे आप देख सकते हैं सेवेंटी थर्ड क्वेश्चन, इसको डिलीट कर दिया MPPSC ने। क्वेश्चन पूछा था भारतीय साहित्य में जनजातीय जीवन की सांस्कृतिक परंपरा और विशेषताओं पर लेखन के लिए कौन सा सम्मान दिया जाता है। तो इस क्वेश्चन को MPPSC ने बाद में डिलीट कर दिया है Final Answer Key में। तो एक ये क्वेश्चन हो गया। और एक क्वेश्चन था मध्य प्रदेश में आदिवासियों के लिए स्वरोजगार योजना किन के नाम से चल रही है। वो देखिए प्रेजेंट टाइम में देखा जाए तो पहले तो टांटे भील ऑलरेडी स्वरोजगार योजना चल रही थी, लेकिन प्रेजेंट टाइम में जिस योजना का नाम डिस्कस कर रहे हैं वह है बिरसा मुंडा स्वरोजगार योजना। तो यहाँ पर देखा जाए तो इस क्वेश्चन के दो आंसर दिए गए हैं, टांटे भील और बिरसा मुंडा, ये दोनों ऑप्शन सही माने गए हैं। तो सेवेंटी फोर्थ के दो ऑप्शन यहाँ पे हैं। नाउ इसके बाद आप देखोगे यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपका सेवेंटी एट्थ क्वेश्चन आप देख रहे हैं। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था भीमा जनजाति के लोग मध्य प्रदेश के किन जिलों में निवास करते हैं। इस क्वेश्चन को MPPSC ने बाद में डिलीट कर दिया है और देखा जाए तो यहाँ पे पिछली बार मंडला और डिंडोरी ऑप्शन दिया था, लेकिन इस बार इस क्वेश्चन को डिलीट कर दिया गया है। नाउ अगला क्वेश्चन है, यहाँ पूछा गया था एक जलीय पारिस्थितिकी तंत्र के तालाब में निम्नलिखित में से किस घटक का प्रतिनिधित्व कवकों, जीवाणु एवं फ्लैजिलेट्स के द्वारा किया जाता है। तो यहाँ पर देखा जाए तो अपघटक ऑप्शन पहली बार उन्होंने सही माना था, अगली बार उन्होंने उपभोक्ता को भी सही मान लिया है। तो बेसिकली यहाँ पर मल्टीपल आंसर सही हो गए हैं, दो आंसर सही हो गए हैं, बी और सी दोनों सही हैं। तो इस प्रकार से MPPSC ने कुल मिला के छह क्वेश्चंस ऐसे हैं जिसमें चेंजेस थोड़ा किए हैं।
तीन क्वेश्चन को डिलीट कर दिए हैं और तीन क्वेश्चन के मल्टीपल आंसर हैं। लेकिन पिछली वाले आंसर की, की तुलना में केवल पाँच क्वेश्चन में बदलाव है, क्योंकि एक क्वेश्चन पहले डिलीट किया चुका था, दो क्वेश्चन और भी डिलीट किए गए हैं और साथ में तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जहां पे एक से अधिक उत्तरों को सही माना गया है, मतलब दो उत्तरों को बेसिकली सही माना गया है। तो इस तरह से MPPSC ने कुल मिला के नई Final Answer Key में पांच प्रश्न बदलाव किए हैं। तो आपको क्या लगता है कट ऑफ कितना रह सकता है? आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। आप लोगों के नंबर कितने हो गए ये भी आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए मुलाकात करते हैं फिर। हालांकि कट ऑफ का हम लोग फिर से पोल क्रिएट करेंगे, उससे हमें आइडिया मिलेगी। हालांकि अब शायद MPPSC का रिजल्ट भी जल्दी जारी हो जाएगा। Let's see what happens. That's all for now. मुलाकात करते हैं फिर, तब तक के लिए bye bye and take care. That's all, thanks so much.